पश्चिम बंगाल के sandeshkhali मामले को लेकर बीजेपी लगातार टीएमसी और बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर हमले बोल रही है। बीजेपी लगातार sandeshkhali की महिलाओं के लिए न्याय की मांग कर रही है। बंगाल में बीजेपी sandeshkhali से लेकर कोलकाता तक लगातार प्रदर्शन कर रही है। वहीं sandeshkhali मामले की गूंज अब देश की राजधानी दिल्ली में भी सुनाई दे रही है। दिल्ली बीजेपी ने sandeshkhali के मुद्दे पर आज प्रदर्शन किया और सभी आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। इस दौरान बीजेपी नेता bansuri swaraj ने भी ममता सरकार पर करारे हमले किए।
sandeshkhali में जो भारत की बेटियों के साथ हुआ उसके खिलाफ भाजपा का एक एक राष्ट्रवादी कार्यकर्ता यहां आकर एक प्रचंड प्रदर्शन कर रहा है ताकि टीएमसी की निर्मम और क्रूर सरकार अपनी सत्ता की खुमारी से जागे। एक दशक हो गया, ये इतने दुष्कर्म sandeshkhali में होते जा रहे हैं। और ममता बनर्जी से मैं पूछना चाहती हूँ, क्या बात ममता केवल नाम में है, वो इतनी निर्मम और क्रूर क्यों हो गई? आदरणीय मुख्यमंत्री जी एक बार भी sandeshkhali नहीं गई हैं। टीएमसी वो पार्टी है जो माँ, माटी और मानुस की बात करती थी। आज माटी शर्मसार है, मानुस को उठाकर ये बंद कर देते अगर कोई गलती से आवाज उठाए, और माए अरे वो तो बेआबरू हो रही है टीएमसी के ही दफ्तरों में। मैं तो शुक्रगुजार हूँ ऑनरेबल हाई कोर्ट की कि उन्होंने इतनी सख्त फटकार लगाई टीएमसी की सरकार को कि तभी कुछ कार्रवाई हुई और sandeshkhali के शैतान को कल गिरफ्तार करा गया। लेकिन आपने भी देखा वो गिरफ्तारी लग रही थी, ऐसा लग रहा था किसी वीवीआईपी को पुलिस प्रोटेक्शन में एस्कॉर्ट करा जा रहा है। ममता बनर्जी की चुप्पी जब तक नहीं टूटेगी और जब तक कि वो इस्तीफा नहीं देंगी तब तक भाजपा का एक एक कार्यकर्ता आवाज उठाता रहेगा।
बता दें कि sheikh shahjahan पर sandeshkhali में महिलाओं के उत्पीड़न समेत कई गंभीर आरोप हैं। sandeshkhali की महिलाएं शाहजहां और उसके भाई के खिलाफ लंबे समय से कार्रवाई की मांग कर रही थी। हालांकि शाहजहां को गिरफ्तारी के बाद पुलिस रिमांड में भेज दिया गया है। वहीं लंबे समय से फरार शाहजहां की अचानक गिरफ्तारी को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। बीजेपी भी इस मुद्दे पर ममता सरकार पर सवाल उठा रही है।
अचानक shahjahan sheikh की गिरफ्तारी हो गई। अब यह सोचने वाली बात है कि जैसे ही कोर्ट ने ईडी के मामले में गिरफ्तारी का प्रिवेंशन हटाया गया, पहली बात, sandeshkhali के विषय पर महिलाओं के अत्याचार की कोई भी धारा, बलात्कार या बलात्कार के लिए प्रेरित करने की कोई भी धारा नहीं लगाई गई है। दूसरी बात, यह भी बहुत साफ हो गया कि जो पश्चिम बंगाल सरकार स्टैंड ले रही थी कि गिरफ्तारी पर रोक है, उसका sandeshkhali के गुनाहों से कोई लेना देना नहीं था।
तीसरी बात, उन्होंने जो ईडी के विषय के ऊपर गिरफ्तारी की रोक हटने के बाद गिरफ्तार किया, तो मैं बहुत साफ पूछना चाहता हूं कि यदि आपने ईडी के विषय पर गिरफ्तार किया है तो पश्चिम बंगाल सरकार उन्हें ईडी को क्यों नहीं सौंप दे रही है? मतलब बहुत साफ है कि अभी तक इस बात को पूरे संदेह के साथ कहा जा सकता है, बल्कि पुख्ता संदेह के साथ कहा जा सकता है कि shahjahan sheikh महफूज ठिकाने पर ममता सरकार की दामने रहमत में कहीं पर महफूज था और अब उसे दोबारा हिफाजत देने के लिए, ताकि वह ईडी और सीबीआई के द्वारा गिरफ्तार न किया जा सके, वो पश्चिम बंगाल पुलिस की मेहमान नवाजी में चला गया है।
बता दें कि शाहजहां की गिरफ्तारी के बाद उसे टीएमसी से निलंबित कर दिया गया है। हालांकि इसके बाद भी पश्चिम बंगाल की ममता सरकार पर sandeshkhali और शेख शाहजहां को लेकर सवाल उठ रहे हैं। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।